Good morning friends, online learning channel में आप सभी का स्वागत है। सत्तर शब्द प्रति मिनट की dictation जो बोली जाएगी उसकी महत्वपूर्ण आउटलाइन हम देख लेते हैं। पहले पहली आउटलाइन है किल्लत अभी भी बनी हुई है। दोस्तों किल्लत अभी भी बनी हुई है लिखने के लिए आप लाइन के नीचे लिखेंगे ला, फिर दोबारा ला और उसमें ता का आंकड़ा जोड़ देंगे। अभी भी बनी हुई है, अभी का शब्द चिन्ह लगा के उसमें भी जोड़ेंगे, फिर बनी, बा का आंकड़ा और ना, हुई के लिए हुई का शब्द चिन्ह और है उसमें जोड़ देंगे। अगला है सिलसिला बढ़ता जा रहा है। सिलसिला में आप सा फिर ला फिर सा फिर ला, इसे सिलसिला पढ़ लेंगे। बढ़ता जा रहा है में आप बा का आंकड़ा लगा के डा फिर ता फिर जा रहा है के लिए जा को डबल करके उसमें है जोड़ देंगे। जयपुर गोल्डन अस्पताल लिखने के लिए दोस्तों जा लिखेंगे, फिर या लिखेंगे, उसमें पा में रा का आंकड़ा लगा के जयपुर पढ़ लेंगे और बाद में फिर उसे गोल्डन से जोड़ देंगे। और अस्पताल के लिए हम अस्प आ, उसके आखिर में लिख देंगे। अगला है सर गंगाराम अस्पताल। सर गंगाराम अस्पताल लिखने के लिए हम सर गंगा लिखेंगे और अस्प इसमें जोड़ देंगे। भर्ती नहीं कर रहे हैं, भर्ती नहीं कर रहे हैं लिखने के लिए हम भा में रा का आंकड़ा लगाएंगे, ता को लाइन से काटेंगे, भर्ती पढ़ लेंगे, नहीं का शब्द चिन्ह और कर को डबल करके उसमें है निकाल देंगे और बिंदी दे देंगे। बिंदी देना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। बिंदी से हम ए की मात्रा पढ़ते हैं और डैश से हम ओ की मात्रा पढ़ते हैं। अगला है कम करते जा रहे हैं। कम करते जा रहे हैं लिखने के लिए कम का शब्द चिन्ह लगाएंगे, कर को हम आधा कर देंगे, इससे हम ताबीज में जोड़ देंगे और जा रहे हैं पढ़ने के लिए जा को डबल करके उसमें है जोड़ देंगे और बिंदु लगा देंगे। सांसद लिखने के लिए सा लिखेंगे, फिर उसमें ना का आंकड़ा, फिर सा, फिर ता का आंकड़ा। विकट हालत वा का आंकड़ा लगा के का, फिर टा। हालात के लिए हा का वृत्त, फिर ला, फिर ता, इसे हम विकट हालत पढ़ लेंगे। अगला है अराजकता। अराजकता दोस्तों आ का डैश लगा के रा, फिर जा, फिर का, फिर ता का आंकड़ा लगा देंगे एंड में। लाचार हो चुकी है, ला लिखेंगे लाइन के ऊपर, फिर चा में रा का आंकड़ा, लाचार। हो के लिए दोस्तों हम उसमें ऊपर की तरफ निकाल देंगे और चुकी है के लिए नीचे का है लिख देंगे। ये क्रिया नियम होता है, नीचे हम लिख देते हैं इसे। मरने के लिए छोड़ दिया है दोस्तों, नाक में रा का आंकड़ा लगा के इसे काट देंगे और फिर ना लिखेंगे। के लिए के लिए हम ला को नीचे तरफ निकाल देंगे और छोड़ दिया है लिख देंगे।
स्थानीय स्तर पर ना में स्तर की चाप रहेगी और या का आंकड़ा लगा देंगे एंड में। स्तर पर के लिए सा का आंकड़ा तर में जोड़ के स्तर हो जाएगा और पर का शब्द चिन्ह जोड़ देंगे। अगला है क्रायोजेनिक टैंकरों। क्रायोजेनिक टैंकरों लिखने के लिए का में रा कर और या फिर जा में ना का आंकड़ा का, इसे क्रायोजेनिक पढ़ लेंगे। और टैंकरों के लिए दोस्तों टा फिर ना का आंकड़ा का फिर रा और उसमें डैश जोड़ देंगे ताकि बहुवचन बन सके। बंदोबस्त लिखने के लिए बा का आंकड़ा दा फिर बा फिर बा में स्ता का चाप लगा हुआ है। अफरा तफरी, अफरा तफरी दोस्तों कैसे लिखा है, आ का डैश लगाया है, फिर फर के लिए हमने पर लिख दिया है और ता लिख के उसमें फरी जोड़ दिया है, तो बन गया अफरा तफरी। आवंटन, आवंटन कैसे लिखा है, आ का डैश लगाया है, फिर वाह का आंकड़ा, फिर टा और उसमें ना का आंकड़ा लगा दिया गया है। तो ये रही हमारी कुछ महत्वपूर्ण आउटलाइन। अब शुरू करते हैं dictation सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से। चलिए dictation शुरू करते हैं। संपादकीय सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। दिल्ली सहित ज़्यादातर राज्यों के अस्पतालों में ऑक्सीजन की भारी किल्लत अभी भी बनी हुई है। मौतों का सिलसिला बढ़ता जा रहा है। जयपुर, दिल्ली के जयपुर गोल्डन अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से बीस मरीजों ने दम तोड़ दिया है। इससे पहले सर गंगाराम में अस्पताल में पच्चीस मरीजों की मौत हो गई थी। दूसरे राज्यों में भी हालात ऐसे ही हैं। ऑक्सीजन नहीं मिल पाने से अस्पताल मरीजों को भर्ती नहीं कर रहे हैं। कोई अस्पताल अपने यहाँ बिस्तरों की संख्या इसलिए कम करते जा रहे हैं क्योंकि ऑक्सीजन नहीं है। निजी अस्पताल रो रो कर बता रहे हैं कि उनके यहाँ विकट हालात हैं।
भर्ती मरीजों की जान संकट में है। ऐसे में एक सवाल यह भी है कि जब अस्पताल मरीजों को भर्ती ही नहीं करेंगे तो लोग जाएंगे कहाँ। इतनी भयंकर अराजकता देश ने कभी देखी हो याद नहीं पड़ता। हालात बता रहे हैं कि सरकारें पूरी तरह से लाचार हो चुकी हैं और लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया है। ऐसे में ज़रूरत है कि अस्पतालों को जहां से जैसे भी और जिस कीमत पर ऑक्सीजन उपलब्ध कराई जा सके, करवाई जाए। ऑक्सीजन मुहैया कराने के लिए स्थानीय स्तर पर फ़ौरन कोशिश होती तो अस्पताल एक एक घंटे की ऑक्सीजन पर नहीं चल रहे होते। हालत यह है कि फ़िलहाल जितनी भी ऑक्सीजन जहां पहुंच रही है वह सैकड़ों किलोमीटर दूर से ही रेल और टैंकरों के ज़रिए आ रही है। जिन राज्यों में ऑक्सीजन संयंत्र कम है वहां यह संकट ज़्यादा गहरा है। कहने को केंद्र ने पिछले दिनों ऑक्सीजन के उत्पादन, आपूर्ति और क्रायोजेनिक टैंकरों के आयात के लिए नीतिगत कदम उठाए हैं, लेकिन इनका असर दिखने में तो अभी बहुत समय लग जाएगा। तब तक हालत और भयावह हो जाएंगे। अगर अस्पताल अपने स्तर पर ऑक्सीजन का बंदोबस्त नहीं कर पाए, जैसा कि हो भी रहा है, तो हर पल मरीज दम तोड़ते रहेंगे। आज के हालात के लिए ज़्यादा जिम्मेदार वह शासन तंत्र है जिसे जनता ने बड़ी उम्मीदों के साथ ज़िम्मेदारी सौंपी थी। इस वक्त हालत यह है कि लोग संक्रमण से कम, व्यवस्था की खामियों और लापरवाही से ज़्यादा मर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि केंद्र और राज्य इस हकीकत से अनजान रहे होंगे कि आने वाले वक्त में देश को कितनी ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी। पिछले साल संसद की स्थायी समिति ने ऑक्सीजन और बिस्तरों की संख्या बढ़ाने की ज़रूरत बताई थी। इसके बाद केंद्र सरकार ने अस्पतालों में ऑक्सीजन संयंत्र लगाने की योजना को हरी झंडी दी थी। पर दिल्ली जैसे महानगर में ही कितने अस्पतालों में ये संयंत्र लग पाए होंगे, इसका अनुमान मौजूदा अफरा तफरी से लगा सकते हैं। ज़ाहिर है, योजनाएँ तो बनती हैं, लेकिन सिर्फ कागज़ों में। क्या इस बात की जांच नहीं होनी चाहिए कि आखिर ऑक्सीजन संयंत्र नहीं लग पाने के लिए जिम्मेदार कौन है? आज सरकारें अदालतों में जाकर आपस में उलझ रही हैं, एक दूसरे पर ठीकरे फोड़ रही हैं। अदालतों में बताया जा रहा है कि ऑक्सीजन संयंत्र लगाने और अस्पतालों को ऑक्सीजन पहुंचाने की ज़िम्मेदारी किसकी है और कौन नाकाम रहा। क्या यह वक्त ऑक्सीजन का कोटा तय करने का है? ऑक्सीजन आवंटन की केंद्रीय नीतियों के बारे में अब नए सिरे से सोचने की ज़रूरत है। कोटा व्यवस्था से काम नहीं चलने वाला और वैसे भी कम से कम जीवन का तो कोई कोटा तय नहीं हो सकता, वरना लोग सिर्फ इसलिए मरते रहेंगे कि सरकार पर्याप्त ऑक्सीजन का बंदोबस्त कर पाने में नाकाम रही।
स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी ये dictation कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और Telegram Group से जुड़ना चाहते हैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद।